2022 के चुनाव के लिए अब समय कम है और हम भी जानना चाहते हैं कि इस 2017 से और अब तक हमारे जो विधायक हैं उन्होंने अपने क्षेत्रों में क्या क्या काम किया है, क्या क्या उनकी उपलब्धियां हैं। इसी चरण में हमारे साथ आज यमकेश्वर की विधायक ऋतु खंडूड़ी जी मौजूद है। मैडम, हम सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि 2017 में जो आपने एक प्लानिंग की होगी कि हम अपने क्षेत्र में ये ये योजनाएं लाएंगे, इस तरीके से काम करेंगे, तो अब तक क्या क्या काम मैडम अब तक आपके क्षेत्र में हो चुके हैं?
देखिए, 2022 ज़रूर नज़दीक है, लेकिन आ, मेरा मानना है और मेरी कार्यशैली जो रही है जब मैं जीत कर आई थी 2017 में आ, कि मुझे शुरू से ही कार्य करना है। ये नहीं कि अब बाईस आ गया है तो मैं क्षेत्र में जाने लगूं और कार्य करने लगूं, ऐसी चीज़ मैंने नहीं की है। जब मैं 2017 में यमकेश्वर में पहली बार घूमी थी तो दिमाग में, मस्तिष्क में एक चीज़ बहुत पिक्चर क्लियर आ गई थी कि यहाँ सड़कों की सख्त कमी है। और इलेक्शन के बाद ही आ, मैंने जीत का भी इंतज़ार नहीं किया, क्योंकि ये मन में बैठ गया था कि आ, मेरे हस्बैंड प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना देख रहे हैं, तो जीत हो या हार हो, यमकेश्वर के लिए मैंने सड़कों पर काम ज़रूर करना है। और तुरंत इलेक्शन का डेट ख़त्म होती मैं पहुंची थी और मैंने बड़ी मेहनत दिल्ली में की, अफसरों से मिली, घूमी और करीबन 123 किलोमीटर शुरुआत में मैं प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना की लाई। अब तो खैर वो 150 से ऊपर हो गई है। तो सड़कों के मामले में आ, मैंने काफ़ी कार्य किया है। आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने भी हमें पीडब्ल्यूडी के तहत सड़कें दी हैं और करीबन 30-35 करोड़ की सड़कें वो भी यमकेश्वर में कटी हैं, जिला योजना से कुछ कटी हैं। उसके अलावा विधायक निधि से भी मैंने कुछ सड़कें कटवाई हैं। भले शुरू में मैं इसके खिलाफ थी, लेकिन हमने अपने प्रधानों के साथ मिलकर किसी तरह का एक कोऑर्डिनेशन किया और डव टेलिंग करके ये निर्णय लिया कि वो जो सड़कें विधायक निधि से कटेंगी वो इस तरह से कटें कि ढाई तीन चार साल ठीक से चलें और फिर हम उनको पीडब्ल्यूडी को हैंड ओवर कर दें। तो जहाँ जहाँ मैंने सड़क कटवाई है वहाँ वहाँ हमने पुश्ते भी या दीवार जो रिटेनिंग वॉल्स होती हैं उनको लगाने का भी पूरा प्रयास किया है। इसके अलावा पानी की समस्या मेरे क्षेत्र में काफ़ी थी और कुछ नवयुवकों ने शुरू शुरू की, मैं अगर बताना चाहूँ तो कुछ नौजवान थे, उन्होंने जैसे धौसण हो गया, जुलेडी हो गया, यहाँ लोगों ने निर्णय लिया कि हम पानी पे काम करेंगे। तो मेरा जो भी मदद हो सकती थी, जिस तरह से भी मैं विधायक निधि से मदद कर सकती थी, वहाँ पे भी मैंने मदद की। दुगड्डा में पानी आमडाली है वहाँ किया, गंगा भोगपुर हमारा है मल्ला, वहाँ पानी का किया। और सबसे बड़ी योजना जिसको अभी आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने प्रदेश को समर्पित की है, भैरवगढ़ योजना सालों से चल रही थी और उसके नहीं बनने से मेरा करीबन 80 परसेंट भैरवगढ़ी जो है वो मेरे क्षेत्र को जो उसका पानी जाएगा वो 80 परसेंट मेरे क्षेत्र में है, कुछ लैंसडाउन में और कुछ चौबट्टा खाल में है। तो उस भैरवगढ़ी को जैसे ही वो समर्पित हुई प्रदेश को, मेरे क्षेत्र में पानी की बहुत बड़ी जो समस्या थी वो कुछ हद तक कम हुई। हाँ, अभी भी ज़रूरत है और मुझे पूर्ण विश्वास है कि जल जीवन मिशन के तहत आ, सरकार और हम सब मिलके लोगों को 22 तक घर घर नल और जल दे पाएंगे। इसके अलावा आ, आ, भी बहुत सारे काम जैसे बिजली पे हुआ है, सोलर एनर्जी, सोलर लाइट्स पे मैंने करीबन 1200 पोल्स दिए हैं। भले ही वो सांसद निधि जनरल साहब की थी, पड़ी हुई थी, तो उसके तहत हम लोग लेकर आए। तो ऐसे छोटे मोटे ऐसे जो काम ज़रूरत के काम हैं उन पर मैं लगी हुई हूँ।
मैडम, अगर और योजनाओं की बात करें जो आपने सोचा कि अभी और योजनाएं जिन पे काम, जैसे पुल आपने देना है और इन पे किस तरीके का काम चल रहा है, क्या आपका है कि ये बाईस से पहले, चुनाव से पहले ये पूरे हो जाएंगे?
देखिए, ऐसा है, तीन आ, आ, तीन या चार पुल ऐसे थे जो जो बहुत ज़रूरी थे। लक्ष्मण झूला के बंद होने से स्वर्ग आश्रम के इलाकों को थोड़ा दिक्कत हो रही थी, लेकिन मुझे बहुत खुशी है आप सबको बताते हुए कि बहुत ही जल्द जानकी सेतु भी समर्पित होने जा रहा है और किसी दिन भी अब उसका उद्घाटन हो सकता है। और जो दिक्कत समस्या लक्ष्मण झूला को बंद होने से आई थी वो समस्या कुछ हद तक सुलझेगी। इसके अलावा भी आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने वहाँ की जनता के लिए एक बहुत ही खूबसूरत और टेक्निकली साउंड बहुत ही सुंदर एक पुल का डिज़ाइन हुआ है, जो कि ऋषिकेश से इस तरफ, मुनि की रेती से उस तरफ मेरे क्षेत्र में जाएगा। उसकी सब तैयारी हो गई है, एस्टिमेट, डीपीआर, सॉइल टेस्टिंग सब कुछ हो चुका है और उसका जो डीपीआर है वो सेंटर गया हुआ है, सीआरएफ में उसको भेजा गया है और मुझे पूर्ण विश्वास है कि सेंटर से उसके लिए पैसा जल्द से जल्द मिलेगा। बीन नदी का पुल जो था वो काफ़ी सालों से यमकेश्वर के लिए एक समस्या बना था, तो उस पर भी थोड़ी बहुत मेहनत मैंने भी की और दिल्ली में जितनी मुझसे हो सकती थी वहाँ से मैं उसको क्लियर करा के लाई। और आपको बताते हुए खुशी है कि यहाँ पर भी लगभग लगभग उसको क्लियरेंस मिल गया है। एक छोटा सा फॉरेस्ट क्लियरेंस की ज़रूरत है और मुझे पूर्ण विश्वास है कि आ, क्योंकि यहाँ के अफसर भी तत्पर हैं और मुख्यमंत्री जी भी उसको खास तौर से देख रहे हैं, क्योंकि वो उनकी घोषणा भी है, बीन नदी का पुल उनकी घोषणा में है, तो इस पर भी मुझे पूर्ण विश्वास है कि जल्द से जल्द अगले साल तक हम इसका शिलान्यास और काम शुरू करा पाएंगे। एक पुल और है सिंगटाली का।
जो मेरे पूरे पौड़ी को टिहरी से जोड़ता, पौड़ी जिले को टिहरी जिले से जोड़ता और मेरे लिए द्वारीखाल को वो टिहरी से जोड़ता। उसमें थोड़ी समस्या ज़रूर आई थी, लेकिन फिर मुख्यमंत्री जी ने हमारी बात समझी और उस चीज़ को वो शिफ्ट हुआ पुल, कुछ कारणों से वो पुल शिफ्ट होना पड़ा, लेकिन उसका भी पहले फेज़ का जो एस्टिमेट है सत्तावन लाख का, वो शासन में पड़ा हुआ है और मुझे पूर्ण विश्वास है जैसे ही फंड्स आने लगेंगे उसकी भी जो शुरुआती शुरुआत होनी है वो हो जाएगी। तो ये तीन चार पुल मेरे यहाँ जो हैं जिन पर मैं लगी हुई हूँ और मुझे I am hoping कि 22 तक मैं इन पे काम करवा पाऊंगी।
मैडम, आप शिक्षा के क्षेत्र से जुड़ी हुई हैं, आप टीचर भी हैं, तो अगर देखा जाए, चाहे आपका क्षेत्र हो या फिर पूरा Uttarakhand हो, शिक्षा के क्षेत्र में अभी कितने और बदलाव करने चाहिए या कितना अभी तक काम इस पे हो रहा है?
देखिए, शिक्षा तो बदलती रहनी चाहिए, समय के साथ चीज़ें बदलनी चाहिए और नीति, नई नीति भी आई है और अच्छी नीति आई है। जहाँ तक यमकेश्वर का सवाल है, देखिए सरकारी स्कूल अच्छे होते हैं, टीचर्स भी बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन समस्याओं के कारण चीज़ें इतनी ठीक से नहीं, सुचारू रूप से नहीं चल पाती हैं। लेकिन यमकेश्वर में हमने यही कोशिश की है कि जहाँ भी हो सके, जिस तरह से भी मैं मदद कर सकूँ अपने स्कूलों को, चाहे वो फर्नीचर देने की बात हो कि बच्चे ज़मीन पर ना बैठें, छोटी छोटी चीज़ें हैं, कहीं लाइब्रेरी की बुक्स देनी है, इस तरह की चीज़ें मैंने की हैं, छोटी चीज़ें हैं, लेकिन हाँ मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत हम सब की मानसिकता को बदलना पड़ेगा और शिक्षा जो दे रहे हैं उन्हें भी थोड़ा सा ध्यान देना होगा कि वो जो जिम्मेवारी उनको मिली है वो उसे अच्छे से निभाएं और निभा भी रहे हैं, ऐसा नहीं है, बहुत बढ़िया टीचर्स भी हैं और मैंने अभी भी देखा है कुछ मेरे क्षेत्रों में और बहुत ही रिमोट क्षेत्रों में ऐसे गुरुजी दिखते हैं जो अभी भी जो परंपरा पहले होती थी वो नज़र आती है। हाँ, थोड़ा बहुत एबरेशंस हैं, लेकिन मुझे लगता है कि धीरे धीरे जैसे जैसे आदमी जागरूक हो रहा है, जैसे जैसे बच्चे समझ रहे हैं, हम सब समझ रहे हैं, शिक्षा और सुधरेगी।
मैडम, शिक्षा और स्वास्थ्य जो सबसे बड़े कारण है पलायन के Uttarakhand में, अगर स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य को लेकर आपने क्या क्या काम अपने क्षेत्र में किए?
देखिए, स्वास्थ्य एक बड़ी समस्या है और स्वास्थ्य के कारण जब अच्छा स्वास्थ्य सुविधाएं नहीं मिलती हैं तो लोग पलायन करते हैं। स्वास्थ्य के क्षेत्र में अगर मैं बात करूं तो दो तीन चीज़ें मैंने कराने की कोशिश की है। एक मेरा यमकेश्वर में सीएचसी है, अभी मेरी एम्स ऋषिकेश से बात चल रही है। सैद्धांतिक तौर पे वो मान गए हैं कि हम उसको आउटरीच सेंटर की तरह लेंगे। कोरोना होने के कारण और दफ्तरों में अफसरों को भी हो जा रहा है, इस कारण से थोड़ा सा डिले हुआ है, लेकिन डीजी हेल्थ से भी मेरी बात हुई है और वो एक तरह से तैयार हैं कि हम यमकेश्वर को आउटरीच सेंटर की तरह लेंगे। दूसरा, मैंने अपग्रेडेशन ऑफ स्वर्ग आश्रम के अस्पताल के लिए कहा था, क्योंकि आप जानते हैं टूरिस्ट बहुत आता है, नीलकंठ महादेव की वजह से, गंगा जी की वजह से मेरे यहाँ टूरिस्ट बहुत आता है, तो हमने उसका भी अपग्रेडेशन मांगा है और सरकार ने और अफसरों ने उस पर भी कहा है कि उस पर वो तुरंत कार्य करेंगे। डॉक्टर्स को अस्पतालों में पहुंचाना थोड़ा कठिन कार्य है, लेकिन कोविड के दौरान आपको खुशी होगी जानते हुए कि लगभग लगभग हर अस्पताल मैंड था, चाहे उसमें डॉक्टर्स, नर्सेज, फार्मासिस्ट वो थे। इस तरह की चीज़ें करवाई हैं। अब एक्सरे मशीन्स भी हम ला रहे हैं, कहीं मैंने खून जांचने की जो मशीन्स होती हैं वो दी हैं। तो इस तरह के छोटे-छोटे कार्य करवा रहे हैं। और कोविड के दौरान तो हमने चाहे मास्क बांटना हो, पीपी किट देनी हो, इस तरह की चीज़ें, इस तरह की चीज़ें की हैं। टेम्परेचर मेजरमेंट का जो इंस्ट्रूमेंट है वो हम लोगों ने दिया। तो छोटी-छोटी चीज़ें कर रहे हैं और धीरे-धीरे चीज़ें सुधर ही रही हैं।
मैडम, आप जो, जो भाजपा जिला महिला मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं, तो दोनों जिम्मेदारी आप किस तरीके से देख रही हैं? ये जो मोर्चा है आपका महिला मोर्चा, इस पे किस तरीके का काम आप लोग कर रहे हैं?
देखिए, मेरे मुझे जिम्मेवारी बड़ी है क्योंकि बाईस का चुनाव भी आ रहा है, लेकिन जिस तरह की टीम मुझे मिली है, जिस तरह की संगठन का टीम मुझे दिया गया है, बहुत सक्षम महिलाएं हैं और बहुत सालों से कार्य करती आ रही महिलाएं हैं, समर्पित हैं पार्टी के लिए, समर्पित हैं संगठन के लिए। तो मुझे लगता है कि अपनी टीम के साथ, चाहे वो मेरी कार्यकारिणी हो, चाहे वो मेरे जिला अध्यक्ष हो, मंडल अध्यक्ष हो, मुझे लगता है कि हम बढ़िया मजबूती से पार्टी के साथ कार्य करेंगे और अच्छे रिजल्ट्स लेकर आएंगे।
मैडम, आखिरी सवाल आपसे, आपके फादर पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं और ईमानदार नेता की उनकी छवि रही है, उनके मिसाल पेश भी, उनके नाम पे चुनाव लड़ा है। जब आप क्षेत्र में जाती हैं, आपने जब चुनाव लड़ा तो क्या सोचती हैं कि उस छवि को किस तरीके से बरकरार रखें, किस तरीके से आगे आपकी प्लानिंग है?
देखिए, मेरी तो सोच यह है क्योंकि जो जिस तरह का प्यार मेरे पिताजी को पूरे Uttarakhand में मिला है, उस उसका सम्मान करना बहुत आवश्यक है। मैं तो जो जो सोचती हूँ वो तो बाद में कहीं लेट पहुँचती हूँ तो डांट पड़ती है कि आपके पिताजी क्या कहेंगे, आप लेट पहुँची हैं। तो छोटी एक बहुत ही बुजुर्ग व्यक्ति मुझे गांव में मिले और उन्होंने कहा कि ईमानदारी से काम करना, तुम जानती हो कि तुम्हारे पिताजी ने किस तरह से इस देश में और इस प्रदेश के लिए काम किया है। तो इस तरह की चीज़ें सुनने को मिलती हैं, अच्छा बहुत लगता है, लेकिन जिम्मेवारी बहुत बड़ी है। और मेरी पूर्ण कोशिश ये रहती है कि किसी भी तरह से मेरे पिताजी के सम्मान में आ, मैं कोई ऐसा कार्य ना करूं उसमें जिसमें उससे ठेस पहुंचे।
धन्यवाद मैडम। तो
एक मिनट थोड़ा सा हो गया अभी। थोड़ा सा विजन को लेकर बात करना चाहूँगा मैं कि जैसे स्कूलों की व्यवस्था है तो अब ऑनलाइन मेरा ये था कि स्कूलों को इस तरह से किया जाना जैसे ऑनलाइन कैसे पढ़ाई हो, उस पर एक विजन जो आगे आगे के लिए विजन।
एक काम करता हूँ, इसको खत्म कर देता हूँ मैं, तो उसमें अलग से सवाल पूछ लूंगा, ठीक है ना?
हाँ। हाँ ठीक क्योंकि वो विजन जरूरी है ना कि विजन क्या है।
आपने साफ देखा कि किस तरीके से अब जो हमारे विधायक हैं वो जुट गए हैं 2022 के चुनाव के लिए। हर कोई चाहता है कि जब वो 2022 के अपने क्षेत्र में जाए चुनाव के लिए तो उनको ये सुनने को न मिले कि हमारी ये योजनाएं अधूरी रह गई हैं। कैमरामैन सुशांत सिंह के साथ पंकज गरला, Samay sakshya, Dehradun.